मौजिले के घोसी विधानसवा सीट पर हो रहे उप्चुनाव के लिए सुबह से ही मद्दान की प्रक्रिया चल रही है इसी बीच घोसी विधानसवा छेत्र के दादन पूरिश्थित मद्दान अस्थल पर समाजवादी पाटी के समर्थित निर्दल परत्याशी सुधाकर सिंग अपने मताधिकार का प्रियोग करने के लिए पहुचे इस दोरान भूत पर इवियम मसीन की गड़बडी की सूचना मिलने पर सुधाकर सिंग ने समबंधित अधिकारी से जल्दी समस्या को दूर करने की मांग की इसके साथ ही सुधाकर सिंग ने मताधिकार का प्रियोग करने के बाद काहा कि वो आठ बार चुनाव लड़े हैं जिसमें से दो बार इसी सीट से विधायक भी रहे हैं इस बार भी यहां की जन्ता ने अपने माटी के लाल को जीत दिलाने का मन बनाया है सफा प्रत्यासी ने कहा कि अगर प्रशासन सत्ता के दबाओं में कोई गड़बली नहीं करता है तो बीजेपी के प्रत्यासी को जितने ओट मिलेंगे उतने ओट से उनकी बीजे होगी आठ बार मैं विधान सभा का चुनाव रहा हूँ चार बार नत्थुपूर से चार बार घोसी से चोथा लड़ रहा हूँ मदबन से भी जीता हूँ घोसी से भी जीता हूँ और फिर हमको समझबादी पार्टी का समर्थित उमिद्वार बनाया गया है और फिर यहां की जंता ने मन बना लिया है हमको विलान सभा में चुनम भेज देगा और जंत हर जाती हर धर्म के लोग किसी जात विरात देजी से इंगी लोग कोई परहेज इस बार नहीं है सारी लोग मद्दान परिसत में कम हो चाहे जाए जादा सभी कर रहे हैं और हम भारी मतों से समझवादी पार्टी समस्तित मिद्वार हम चुनम जीतने जा रहे हैं अब कहीं किसी बूत पर चले जाएए जाए भी होंगे एक एजेंट भी इन लोग को नहीं मिलना है केवाग हम अबल न रहे इनके पास एक एजेंटी समय है न बर्तमान कहीं का ओट को रागया है यहां की जनता क्या चाहती है यहां की जनता की मूल मांग है कि हमारा विधायक हमारी माटी का हो हमारी विधान सभा का हो जो हमारी बात को सुने आप पजारूप लगा रहे थे तो इस तरह से अभी कुर्थिजा परफुर के खराब है तो एबियम की मसलिवार जीतना प्रसासन को हटकंडे हो सकते हैं कि क्या कौन कौन सी उपाई की जा जिसे ओटिंका घटे कि एट खराब हो